नमस्ते, Simply cook में आपका स्वागत है। आज एक और रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी जिसका नाम है Chicken Tangdi Masala, जो कि बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में मैं आपको बना के दिखाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। यहाँ पर मैंने चिकन को अच्छे तरीके से धो के इसमें बीच बीच से आप देख सकते हो चीरा लगा लिया है, जिससे कि इसके अंदर मसालों के जो फ्लेवर है वो अच्छे तरीके से जा सके। अब मैं इसमें आधा नींबू का रस मैं इसमें ऐड कर दूंगी। नींबू का रस मैं इसलिए ऐड करूँगी जिससे कि ये चिकन जो है थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, और नींबू के रस ऐड करने से एक जो बैड स्मेल होता है वो भी नहीं आता है, इसलिए इसमें नींबू का रस मैं ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने स्वाद अनुसार नमक ऐड किया है, 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच ज़ीरा पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर और 1 चम्मच मैं यहाँ पर Chilli flakes यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। और मैंने यहाँ पर साबुत जीरा 1 चम्मच ऐड किया है, 2 इलायची, 2 दालचीनी और 2 लौंग मैं इसमें ऐड करूँगी। अब मैंने एक मीडियम साइज़ का, पहले हम एक पेस्ट बनाएंगे। हाफ इंच अदरक आप देख सकते हो मैंने यहाँ लिया है, 6-7 लहसुन की कलियाँ और एक टमाटर। इसका हम एक बढ़िया सा फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए, ये पेस्ट मैंने पहले से तैयार करके रखा है। अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज जो है वो कट करके चॉप करके इसमें ऐड कर लेंगे। करके अब हम चिकन को अच्छे तरीके से मैरिनेट कर लेंगे और इसे हमें मैरिनेट करने के बाद करीबन 1 घंटे के लिए इसी तरीके से रख लेना है, जिससे कि इसके अंदर फ्लेवर जो है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से आ जाए। और हमने चिकन में जो कट किए हैं बीच बीच से, उसके अंदर भी मसाले को जो है अच्छे तरीके से हमें मैरिनेट कर लेना होगा। इसे हम फ्राई पैन में बनाएंगे, क्योंकि इस रेसिपी को फ्राई पैन में इसलिए बनाते हैं जिससे कि ये चिपके ना। देखिए, मैंने यहाँ पर फ्राई पैन में ही मैरिनेट करके इसे ढक के 1 घंटे के लिए रख दूंगी। उससे पहले मैं इसमें मस्टर्ड ऑयल ऐड करती हूँ। मस्टर्ड ऑयल मैं बहुत ज़्यादा ऐड नहीं कर रही हूँ, थोड़ा सा ही मस्टर्ड ऑयल मैं इसमें ऐड करूँगी। करके अच्छे तरीके से मैरिनेट करके फिर मैं इसे 1 घंटे के लिए ढक के रख दूँगी। 1 घंटे हो चुका है। अब 1 घंटे बाद मैं इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी, छोटे कप का 1 कप पानी आप इसमें ऐड कीजिएगा। करके अब मैं इसे ढक के बिल्कुल लो फ्लेम में छोड़ देना है। बिल्कुल इसको करीबन 45 मिनट्स के लिए इसे इसी तरीके से पकने देना है। बहुत बढ़िया ये बनता है, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। देखिए, मैंने यहाँ पर 15 से 20 मिनट बाद इसे मैं ढक्कन खोल के दिखा रही हूँ आपको। ये अभी तक इतना ही बना है। 45 मिनट्स इसे बनने में लगता ही है। अब इसको चिकन को मैं थोड़ा सा दूसरे साइड में इसे दूसरे साइड कर लूँगी, जिससे कि ये दोनों तरफ से ही अच्छे तरीके से पक सके। आप देख सकते हो इसमें छोटे छोटे चिकन के पीसेस और है, जो कि छोटे छोटे चिकन के पीसेस थे उसे भी मैंने इसमें ऐड कर लिया है। ये देखिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले और भी वीडियोस आपको उसके नोटिफिकेशंस मिल सके। इसे मैं फिर से ढक दूंगी, इसे मैं फिर से ढकूंगी और इसे इसी तरीके से हमको पकाते रहना है। इसे और कुछ भी नहीं करना है। और थोड़ी देर बाद जब और 15 मिनट्स बाद मैं इसमें हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। देखिए चिकन का जो कलर है वो थोड़ा सा डिफरेंट हो चुका है, ये बहुत अच्छे तरीके से पक चुका है, लेकिन हमें और थोड़ा सा पकाना है इसे। ये हरी मिर्च मैं इसलिए बाद में दे रही हूँ जिससे कि इसके जो फ्लेवर्स है वो बहुत अच्छे आते हैं, इसलिए हरी मिर्च को बिल्कुल लास्ट में आप ऐड कीजिएगा। ये मैं थोड़ा सा पहले ही ऐड कर रही हूँ और इसमें अच्छा तीखापन लाने के लिए, अगर आप तीखा खाना ज़्यादा पसंद करते हो तो आप इसमें और भी हरी मिर्च ऐड कर सकते हो। 40 मिनट्स बाद ये आप देख सकते हो कि चिकन जो है ये इस तरीके से दिखेगा। ये बिल्कुल पक चुका है, बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब मैं इसे एक बोल में निकाल लूँगी। ये देखिए, आज का ये वीडियो बस यही तक। नेक्स्ट वीडियो लेके मैं बहुत जल्द आपसे मिलूंगी। तब तक के लिए।